इस लोक्डाउन के तहत, क्या क्या होगा, और क्या क्या चीज़े सस्पेंड होंगी और क्या चीज़े लागू रहेंगे मैं आपको बता देता हूँ, इस लोक्डाउन के तहत कोई भी पबलिक ट्रांस्पोर्ट सर्विस allow नहीं की जाएगी, इसमें प्राइवेट बसें, टैक्सी, आउटो रिक्षा, रिक्षा, ए रिक्षा ये एलाउ नहीं की जाएंगी ये बंदोंगी DTC की बसें 25% चलेंगी और वो इसलिए ताकि जो Essential Services प्रवाइड करने वाले लोग हैं दिल्ली के अंदर वो अपने अपने गंतव्य स्थान पर जा सकें दिल्ली के सारे Shops, Bazaar, Commercial Establishment, Factory, Workshop, Office, Go Down, Weekly Bazaar ये सब बंद रहेंगे दिल्ली से सटे हुए सारे States के साथ जो दिल्ली के Borders हैं ये Borders सील कर दिये जाएंगे एक्सेप्ट जो Essential Items आने हैं माल लिजे पडोसी राज्य से दूद आ रहा है सबजियां आ रही हैं खाने पीने का समान आ रहा है जो Essential Items हैं के वल वो अलाउग किये जाएंगे बाकी Borders सील कर दिये जा रहे हैं इंटर स्टेट बसेज ट्रेंज और मेट्रो सर्विसेज ये भी सस्पेंड की जा रही हैं सभी डॉमेस्टिक और इंटरनेशनल फ्लाइट्स दिल्ली में जो आ रही हैं वो सारी सस्पेंड की जा रही हैं बंद की जा रही हैं जितने religious places हैं किसी भी धरम के हूं वो सारे बंद कीए जा रहे हैं और सभी लोगों से यह निवेदन हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा अपने घर में रहें पूरी दुनिया से जो हमें सीखने को मिला वो यही कि जितना आप कम से कम बाहर निकलेंगे, जितना आप कम से कम दुनिया के संपर्क में आएंगे, उतना हम अपने आपको बचा सकते हैं हम बार-बार यही कह रहे हैं कि आप खुद अपने आपको कोरोना से बचा सकते हैं तो आप अपने घर में ज्यादा से ज्यादा रहें अनलेस बहुत जरूरी ना हो बहुत जरूरी हो बाहर जाना मालिजे दूद लेके आना है सबजी लेके आना तभी बाहर निकले आदवाइस आप बाहर ना निकले इन रेस्टिक्शन से लॉगडाउन से जनता के हित के लिए निम्न सर्विस को इससे एक्जेम्ट किया जा रहा है एक तो जो जो कानून व्यवस्था को लागू करने वाले जितने ऑफिसेज हैं और जो मेजिस्ट्रिक्राण ड्यूटीज उन सारे ऑफिसेज को इससे एक्जेम्ट किया जाएगा वो जारी रहेंगे पुलीस का कामकाज जारी रहेगा सबी असपटाल और हेल्थ इंफसक्चर जारी रहेगा fire department जारी रहेगा prison department चलता रहेगा राशन کی दुकाने जारी रहेंगी चलती रहेंगी बिजली क्या दफतर जारी रहेंगे पानी की सप्लाइ से संबंदित सभी विभाग जारी रहेंगे municipal services जारी रहेंगी जैसे साफसफाई दिल्ली विधानसभा का कल बजेट सत्र है उसके लिए जो भी कामकाज है वो जारी रहेगा पे एंड अकाउंट सॉफिस जो सरकार का है वो जारी रहेगा इले प्रिंट और इलेक्ट्रोनिक मीडिया ये जारी रहेंगे बैंकों के कैशर और टेलर ताकि लोग अपने पैसे निकलवा सकें वो जारी रहेंगे टेलीकॉम इंटरनेट और पोस्टल सर्विसेज जारी रहेंगी जो एसेंशल गुड्स हैं जैसे खाना दवाई इनकी इकॉमर्स से संबंदित चा सभी गतिविधिया जारी रहेंगी फूड आइटम्स खाने पीने की फूड आइटम्स और ग्रॉसरी फूट्स वेजिटेबल्स मिल्क बेकरी मीट फिश इसे संबंदित दुकाने खुली रहेंगी मिल्क प्लांट्स जारी रहेंगे जो जनरल किराने की दुकाने हैं वो खुली रहेंगी जो रेस्टरांस से केवल टेक अवे और होम डिलिवरी एलाओ किया जाएगा केमिस्ट्स और फार्मेसिस्ट्स की दुकाने खुली रहेंगी पेट्रोल पॉम्प ल्पीजी और ओईल एजनसी खुली रहेंगे एनिमल फॉडर खुले रहेंगी इनकी दुकाने अब यह सारी जो चीजे मैंने बताई इनसे संबंदित मैनिफेक्टरिंग प्रॉससिंग इनकी दिस्ट्रिबूशन स्टोरेज ट्रेड कॉमर्स और लॉजिस्टिक्स इनसे संबंदित जो भी है इन सर्विसेस से वह जारी रहेंगे और समय समय पे अगर सरकार को लगता है कि कोई एसेंशल सर्विस है जो रह गई और उसको जारी रखना जरूरी है तो वह समय समय पे नोटिफाइक करते रहेंगे कोई भी व्यक्ति अगर सड़क पे मिलता है और उससे पूछा जाता है और वो कहता है कि मैं इस सर्विस को प्रवाइड करने के लिए जा रहा हूं तो उसकी बात मान ली जाएगी उसे कोई सर्टिफिकेट देने की जूरूरी है कोई भी व जनता के उपर भरोसा करके जो जनता अगर इस से रिलेटेड कोई अस्पताल जा रहा है कोई तो उसकी बात मान ली जाएगी पांच या पांच से अधिक लोगों को इकठे नहीं होने दिया जाएगा और जितने प्राइवेट दफ्तर हैं प्राइवेट इस्टैबिश्में पांच को इस दौरान जब दोडावन रहेगा उसकी पूरी पंकादेनीं хотел यूँदिक फर्मेंट parse कि भारत सरकार से जोकि डिली के अंदर भारत सरकार की दफ्तर हैं भारत सरकार से संबंदित जो भी और होंगे वह भारत सरकार अपने अलग से निकालेगी वह इसके दाइरे में नहीं आएंगे और जो भी कोई व्यक्ति इस ओर्डर को कि लागू नहीं करेगा इसको इसका उलंगन करेगा उसके खिलाफ कानून के तहट सक्त कारवाई की जाएगी दूसरा अभी तक काफी यह सुनने में आ रहा है कि मास्क्स की और सैनिटाइजर्स की काफी ब्लैक हो रही है हम सरकार के तरफ से सबी लोगों को चेटावनी देना चाहते हैं कि ऐसे वक्त में जब लोग इतनी विपदा में है अगर आप इस तरह की काला बाजारी करते हैं तो यह आप गलत काम कर रहे हैं ना केवल कानून के खिलाफ बलकि इंसानियत के खिलाफ तो वो आप लोग जो जो लोग ऐसा कर रहे हैं वो इससे बाज आएं और सरकार इसके खिलाफ सक्त एक्शन लेने में कोई कोताही नहीं बढ़ते अभी तक हम 327 जगे रेड मार चुके हैं और 437 लोगों के खिलाफ हम अभी तक मामले दर्ज कर चुके हैं तो मेरा आप सब लोगों से यही निवेदन है हम समझ सकते हैं कि इन सब रिस्ट्रिक्शन की वज़े से आपके उपर काफी परिशानिया सब लोगों को उठानी आएंगे और अगर हम लोगों ने इस पूरी कारवाई से दस लोगों की भी जान बचा ली बीस लोगों की भी जान बचा ली तो मुझे लगता है इस वर्थ इट